केंद्र सरकार क्या होती है? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं Maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब भी हम कभी न्यूज़ देखते हैं तो उसमें एक चीज़ आपने ज़रूर सुनी होगी कि केंद्र सरकार ने ये फैसला किया है या फिर केंद्र सरकार ने वो फैसला किया है। तो आखिर ये केंद्र सरकार होती क्या है? तो अगर बात करें केंद्र सरकार की, तो केंद्र सरकार को इंग्लिश में Central government कहा जाता है और इसको अन्य कई नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि संघ सरकार या फिर भारत सरकार। तो अगर हम भारत में केंद्र सरकार की बात करें तो इसके प्रमुख प्रधानमंत्री होते हैं और उनके साथ होता है उनका मंत्रिपरिषद, यानी कि उनके मंत्रीगण और उप मुख्यमंत्री। ठीक है, वहाँ पर प्रधानमंत्री के साथ उनके कैबिनेट मंत्री, उनके उपमंत्री, उनके राज्य मंत्री, ये सब मिल करके केंद्र सरकार का संचालन करते हैं। जो सरकार शब्द है, इसका सीधा सा अर्थ होता है कि लोगों का एक समूह जो कि शासन व्यवस्था को चलाते हैं। तो जो भारत की शासन व्यवस्था है वो केंद्र सरकार या भारत सरकार द्वारा चलाई जाती है। इनके पास ये अधिकार होता है कि ये पूरे देश के लिए फैसले कर सकें, यानी कि जो केंद्र सरकार होती है इसके पास ये ताकत है कि पूरे देश के लिए फैसले ले सके और इसके साथ ही वो संघ सूची और समवर्ती सूची के जो भी विषय है इस पर फैसले कर सकती है। हमने जैसा कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची वाली जो वीडियो थी उसमें बात की थी कि जो संघ सूची होती है उस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास होता है। इसके बाद जो राज्य सूची होती है उस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार के पास होता है और जो समवर्ती सूची होती है उस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही कानून बना सकते हैं या फैसले ले सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम केंद्र सरकार की बात करें तो केंद्र सरकार पूरे भारत के लिए फैसले कर सकती है। वो संघ सूची और समवर्ती सूची में जो भी विषय हैं उन पर वो फैसले कर सकती है। इसके साथ ही जो केंद्र सरकार होती है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, यानी कि जब तक लोकसभा में बहुमत रहेगा तभी तक प्रधानमंत्री अपने पद पर रहेंगे।
और प्रधानमंत्री जब तक पद पर रहेंगे तभी तक उनका मंत्रिपरिषद भी रहेगा। अगर प्रधानमंत्री पद से हट जाते हैं या इस्तीफा दे देते हैं तो ऐसी स्थिति में उनका जो मंत्रिपरिषद होता है वो अपने आप ही डिजॉल्व हो जाता है, वो भंग हो जाता है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री और उनका जो मंत्रिपरिषद होता है वो मिल करके केंद्र सरकार का संचालन करता है। तो अगर हम इन सभी चीज़ों को बहुत ही छोटे शब्दों में समझें तो जो केंद्र सरकार होती है उसके प्रमुख प्रधानमंत्री होते हैं और उनके साथ उनका एक मंत्रिपरिषद होता है जिसके साथ वो मिल करके केंद्र सरकार का संचालन करते हैं। ठीक है, और वो संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बना सकते हैं सामान्य परिस्थितियों में। लेकिन अगर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो तो वैसी स्थिति में वो उस राज्य के लिए भी फैसले कर सकते हैं। इसके साथ ही जो केंद्र सरकार होती है वो पूरे देश के लिए फैसले लेती है और पूरे देश के लिए जो भी फैसला वो करेगी वो पूरे देश में मान्य होता है। जैसा कि हमने देखा था कि जब नोटबंदी हुई थी तो वो एक झटके में पूरे देश के लिए फैसला लिया गया और पूरे देश में नोटबंदी लागू हो गई। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक के बटन जरूर दबा दें, वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियो के बारे में, चैनल के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं या फिर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसके उत्तर देने की भी मैं पूरी कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।